नमस्कार दोस्तों, Rk VERMA ELECTRICAL channel पर आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस, जिससे कि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो आज का हमारा टॉपिक है आग की किस्में और उसको बुझाने वाले यंत्र। तो श्रेणी की बात करें तो चार प्रकार की हमारी आग होती है, ए, बी, सी और डी। ए प्रकार की आग जो होती है हमारी लकड़ी यानी ठोस, जैसे लकड़ी, कागज, कपड़ा, जूट इत्यादि में लगी आग ए श्रेणी के अंतर्गत आती है और इन्हें बुझाने के लिए शीतल जल ही उपयुक्त रहता है। तो आगे चलते हैं बी क्लास पर। ज्वलनशील द्रवों एवं ठोसों जैसे मिट्टी का तेल, डीजल, पेट्रोल इत्यादि में लगी आग बी श्रेणी के अंतर्गत आती है और इन्हें बुझाने के लिए फोम टाइप यंत्र एवं कार्बन डाइऑक्साइड वाले यंत्र उपयुक्त रहते हैं। इस प्रकार की आग के लिए एक इम्पोर्टेंट नोट है, इस प्रकार की आग जल के द्वारा नहीं बुझाई जाती। तो आगे चलते हैं। श्रेणी सी क्लास की आग जो होती है, सिलेंडर आदि में एलपीजी गैस इत्यादि में लगी आग यानी गैसों में लगी आग सी क्लास के अंतर्गत आती है और इसे बुझाने के लिए हमारे सूक्ष्म चूर्ण वाले जो यंत्र होते हैं वो काफ़ी उपयुक्त रहते हैं। चलते हैं अगले टाइप पर, डी क्लास की आग। बिजली के तारों, विद्युत उपकरणों, अन्य धात्विक पदार्थों में लगी आग इस श्रेणी के अंतर्गत आती है और इसे बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, सूक्ष्म चूर्ण, कार्बन टेट्राक्लोराइड, हेलोन प्रकार के यंत्र काफ़ी उपयुक्त रहते हैं। और नोट करके इस आग के लिए झाग वाले यंत्र अथवा जल की बौछार वाले यंत्र इस आग को बुझाने के लिए उपयुक्त नहीं रहते हैं। और एग्जाम की दृष्टि से डी क्लास की जो आग है बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ज़्यादातर क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है।
एक बार फिर रिवाइज कर देता हूँ। आग चार प्रकार की होती है, ए बी सी डी, ठोस, द्रव और गैस। यानी ए क्लास की जो ठोसों में आगे आग लगने वाली आग ए क्लास के अंतर्गत आती है और द्रवों में लगी आग बी क्लास के अंतर्गत आती है और गैसों में लगी आग सी क्लास के अंतर्गत आती है और डी क्लास की आग विद्युत तारों के द्वारा लगी आग डी क्लास के अंतर्गत आती है। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आई होगी।